दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ एकदम रस में डूबी हुई, रस से भरी soft spongy छेना रसगुल्ला आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, एकदम बाहर से ये soft spongy है, अंदर से एकदम जालीदार है दोस्तों।
हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, अगर आपके घर में भी ज़्यादा क्वांटिटी में दूध बच जाए तो उस दूध से आप फटाफट इंस्टेंटली पाँच मिनट में ये रेसिपी बना सकते हो तीज त्यौहार के लिए। और अभी दीपावली छठ आ रहा है तो आप ये रेसिपी इंस्टेंटली बना के, मिठास भरी रेसिपी बना के ज़्यादा क्वांटिटी में रख सकते हैं और दीपावली छठ में इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर कोई भी विशेष ओकेजन हो आपके घर में या फिर कोई भी तीज व्रत हो तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं दूध से। सिर्फ़ दो सामग्री में बनते हैं और इंस्टेंटली बन जाते हैं। बहुत ही सिंपल, इजी, क्विक और सुपर डिलीशियस है। सुपर स्वीटनेस से भरा हुआ सुपर यम्मी है। आप लोग को बहुत ही पसंद आएगा। बनाना बहुत ही सरल है। कोई भी इसे बिना गलती किए हुए पहले बार में ही हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बना सकता है दोस्तों। यहाँ पे चार लीटर दूध का मैंने पहले ही फाड़ के रखा हुआ है, चार लीटर दूध को। तो ये गाय का दूध है दोस्तों। आप दूध को फाड़ने के लिए विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर लेमन के रस का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अभी गरम गरम मैंने दूध को बॉईल किया और लेमन के रस के साथ ही मैंने इसको फाड़ दिया दोस्तों। को जिसमें सुविधा हो आप उससे दूध फाड़ लीजिएगा। तो बस अब इसका पानी हम हटा देते हैं और दो तीन बार साफ़ सुथरे पानी से हम इसको धो देते हैं। जालीदार बर्तन पे मैंने कॉटन का कपड़ा डाल के छेना को अच्छे से साफ़ सुथरे पानी से धो लिया और जितना हो सका हाथों से हमने गार लिया इसका पानी। जितना हो सका। अब इसी कॉटन के कपड़े में हम इसकी पोटली बना के पाँच से दस मिनट के लिए एक अच्छे से जगह में, साफ़ सुथरी जगह में छोड़ देते हैं ताकि जो इसका एक्सेस पानी है वो निकल जाए। बस पाँच से दस मिनट ही हमें इसे रखना है। तो इसमें गांठें लगा के मैं इसको टांग देती हूँ दोस्तों अच्छे जगह पे। एक कटोरी मैंने चीनी ले लिया है। और बड़े से बर्तन में इस चीनी को हम डाल देंगे। यहाँ पे तीन इलायची है दोस्तों, जिसका मुँह मैंने खोल लिया है। इलायची भी हम ऐड कर देंगे। इस कटोरी से हमने चीनी दिया था दोस्तों, उसी कटोरी से नाप के हम पाँच कटोरी इसमें पानी देंगे। तो एक कटोरी मैंने पहले ही ऐड कर दिया था, ये दूसरा कटोरी है दोस्तों। तीसरी कटोरी में पानी डाल रही हूँ। चार कटोरी पानी है, पाँच भी कटोरी पानी है। तो टोटल पाँच कटोरी मैंने नाप के इसमें पानी डाला है एक कटोरी चीनी में दोस्तों। दूसरी कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है दोस्तों। तो यहाँ पे एक कटोरी भर के मैं चीनी दूसरे बर्तन में डाल रही हूँ। यहाँ पे बस हम इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे एक कटोरी और आधा कटोरी दिया है दोस्तों। तो इस कटोरी से नाप के मैंने एक कटोरी चीनी दिया था, बस डेढ़ कटोरी पानी दिया है दोस्तों। दोनों बर्तन में हम चाशनी बना रहे हैं। एक चाशनी में हमने ज़्यादा पानी दिया है, एक चाशनी में हमने कम पानी दिया है। गैस का फ्लेम हम जला देंगे, दोनों में बॉइलनेस आने देंगे दोस्तों। तो दोस्तों जब तक हमारी चाशनी बन रही है तब तक यहाँ पे हम पोटली खोल लेते हैं। पाँच से दस मिनट हो गया है। पोटली को हमने खोल लिया है दोस्तों और ये छेना का जो पानी था, एक्सेस पानी वो निकल गया है। अब इस छेना को इसे बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। हाथ की कलाई है, इस तरह से हमें इसे मसलना है। तो लगभग आठ से नौ मिनट इसे मसलना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ताकि ये हमारा सॉफ्ट हो जाए और इसमें कोई भी बड़े चंक्स ना रहे, लम्स गुठली वगैरह ना रहे। तो इसको बढ़िया से इस तरह से मसल मसल के हमें रगड़ना है दोस्तों। ने मसल लिया है, ये बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है। आप देख सकते हैं ये बढ़िया से थाली को छोड़ रहा है, तो इतना तक हमें मसलना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। दोस्तों ये सॉफ्ट हो गया है, एकदम चिकना हो गया है। अब इसकी छोटी बड़ी मीडियम जैसी आपकी इच्छा है वैसी आप रसगुल्ला का साइज डिसाइड कर सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको बना लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे हम मीडियम साइज की बनाएंगे दोस्तों। ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने ले लिया है दोस्तों और बढ़िया से इसको हम राउंड अप कर देंगे।
ये देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया से शेप में हमारा ये जो रसगुल्ला है मीडियम साइज में बनके रेडी हो गया है। बस इसी ट्रिक से हम सारे रसगुल्ला को रेडी कर लेंगे दोस्तों।
छेना से हमने साठ रसगुल्ले बना के रेडी कर लिए हैं दोस्तों। बॉइलनेस आ गया है, आप देख सकते हो दोस्तों। और यहाँ पे एक छोटा सा रसगुल्ला पहले ही बना के मैंने चेक कर लिया था कि ये हमारा टूट रहा है या फिर बिखर तो नहीं रहा है दोस्तों। तो ये परफेक्ट हमारा जो रसगुल्ले का डो था वो बनके रेडी हो गया है। ये एकदम टूट फूट नहीं रहा है और ये कितना बढ़िया से ऊपर तैर रहा है। और ये अपने साइज में थोड़ा सा ही हमने चेक किया था कितना बड़ा हो गया है दोस्तों। आप भी इस तरह से पहले रसगुल्ला बनाने से पहले चेक कर लीजिएगा, अगर आपका टूटेगा बिखरेगा तो आप उसमें एक चम्मच के करीब मैदा ऐड कर लीजिएगा या फिर कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट ऐड कर लीजिएगा और उसको और थोड़ा सा मसल लीजिएगा हमारे रसगुल्ले के डो को। लेकिन ये रसगुल्ला का जो डो है हमारा एकदम परफेक्ट है क्योंकि ये टूट नहीं रहा है, बिखर नहीं रहा है। स्टेज पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हाफ चम्मच के करीब मैंने दूध लिया है, तो इस चाशनी में हम हाफ चम्मच दूध डाल देंगे। दूसरी वाली चाशनी में भी हम थोड़ा सा दूध डाल देंगे। आपकी चीनी थोड़ी सी मटमैली होगी तो इससे क्या होगा, दूध डालने से हमारी चाशनी नीट और क्लीन हो जाएगी और जो भी गंदगी है वो साइड में बैठ जाएगा दोस्तों और आपका एकदम नीट और क्लीन चाशनी मिलेगा दोस्तों। चम्मच आप लेमन का रस भी चाशनी में डाल सकते हो, इससे भी आपकी जो मिठाई है उस पर क्रिस्टलाइजेशन नहीं होगा, चीनी का जो मोटी परत बैठ जाती है चीनी की मिठाई पे वो नहीं बैठेगी और आपका चाशनी भी आपको क्लियर मिलेगा। लेकिन यहाँ पे मैंने दूध का इस्तेमाल किया है दोस्तों। करके हमारे जो रसगुल्ले हैं डालेंगे दोस्तों। टेम्परेचर सडनली लो नहीं होना चाहिए, इसीलिए एक एक करके ही हम इसमें रसगुल्ले डालेंगे, एकाएक नहीं डालेंगे। धीरे धीरे से और अस्थिर से इसमें रसगुल्ले हम डालते जा रहे हैं दोस्तों। सारे रसगुल्ले हमने एक एक करके डाल दिए हैं और इसका टेम्परेचर कम नहीं होना चाहिए दोस्तों। बस अब इसी स्टेज पे हम हाई फ्लेम पे, गैस का फ्लेम जो है हाई होना चाहिए, हाई फ्लेम पे इसको पाँच मिनट के लिए ढक के हम पका लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों हमारी दूसरी चाशनी जो है वो बढ़िया से रेडी हो गई है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दूध जब हमने इस्तेमाल किया तो हमारी जो भी गंदगी थी वो साइड में बैठ गई है और ये नीट क्लीन हमें चाशनी मिली है दोस्तों। इसकी कोई हमें मोटी चाशनी नहीं चाहिए, तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, हल्की सी चिपचिपीपन आ जाए दोस्तों, बस उतना तक ही हमें इस चाशनी को पकाना है, दूसरी वाली चाशनी को। और ये हमारा हो गया है दोस्तों। इसी स्टेज पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इस चाशनी को अलग से बर्तन में, जब ये चाशनी रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो अलग से बर्तन में हम निकाल लेंगे कांच के बॉल में और उस कांच के बॉल को हम फ्रिज में एक से दो घंटा के लिए इस चाशनी को छोड़ देंगे दोस्तों, ताकि ये चाशनी हमारी ठंडी हो जाए अच्छे से। और यहाँ पे दूसरी चाशनी जिसमें हम रसगुल्ला को कुक कर रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पे मैं वीडियो नज़दीक से दिखा दे रही हूँ कि कितने बबल्स आ रहे हैं, कितने झाग बन रहे हैं। तो ये परफेक्ट आपका एकदम हलवाई स्टाइल इजी प्रोसेस में होममेड रसगुल्ला बन रहा है दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप और सरल विधि से मैं आपको ये छेना की रसगुल्ला soft spongy जालीदार बता रही हूँ कि आपको कहीं भी बनाने में दिक्कत ना आए और पहली बार में ही आप बनाओ तो परफेक्ट रिजल्ट मिले। और आप देख सकते हैं कितना झाग इसमें बना है दोस्तों। तो ये परफेक्ट soft spongy छेना रसगुल्ला का साइन है दोस्तों। जितना ये झाग उठेगा उतना ही आपका जो रसगुल्ला है, छेना रसगुल्ला, वो फ्लफी होगा, अंदर से जालीदार बनेगा, एकदम रसमय बनेगा, अंदर अंदर तक चाशनी जाएगा दोस्तों। और पाँच मिनट हो गया है दोस्तों, अब मैं आपको ढक्कन निकाल के दिखा दे रही हूँ। और आप देख सकते हैं जब हमने इस रसगुल्ले को डाला था तो इसका साइज कितना छोटा था और ये कितना फूल गया है और कितना फ्लफी हो गया है दोस्तों। तो इसको हमने पाँच मिनट पकाया है हाई फ्लेम पे। इसको हम सेकेंड टर्म में भी पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे दोस्तों। दोस्तों ये दूसरी बार है, दूसरी बार भी हमने इसे हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पका लिया है और ये हमारा रसगुल्ला फूल के बहुत साइज में बड़ा हो गया है। ये हमारा टोटली बन के रेडी हो गया है। इसका फ्लेम हमने बंद कर दिया है और आप रसगुल्ले का साइज देख सकते हैं कितना फूल गया है। तो ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बन गया है। चाशनी हमारी थी, यहाँ तक चाशनी थी, कुक होते होते ये चाशनी रिड्यूस हो गई है और इस चाशनी में काफ़ी सारी चिकनाई आ गई है। तो ये रसगुल्ला के लिए चाशनी ठीक नहीं है। ये चाशनी में रसगुल्ला हमारे अधिक दिनों तक स्टोर नहीं रहेगी। अगर आप इस चाशनी में रसगुल्ले को स्टोर कर दोगे तो रसगुल्ला हमारा ख़राब हो जाएगा। इसलिए इस रसगुल्ले को निकाल कर हमने जो दूसरी चाशनी बनाई है, फ्रिज में ठंडा होने के लिए छोड़ी है, उस चाशनी में हम ये सारे रसगुल्ले को ट्रांसफ़र कर देंगे दोस्तों। और फ्रिज से हमने दूसरी चाशनी निकाल ली है दोस्तों और ये हमारी कढ़ाई वाली चाशनी से रसगुल्ले को निकाल निकाल के हम ये दूसरी वाली चाशनी में डालते जा रहे हैं दोस्तों। अब हमारी ये जो रसगुल्ला है दोस्तों, अधिक दिनों तक स्टोर हो सकती है, बिना खराब हुए ये लंबे समय तक आपकी ये रसगुल्ला चलेगी दोस्तों।
गरम चाशनी से निकाल के हमने ठंडे वाली चाशनी में सारे रसगुल्लों को दे दिया है दोस्तों। इससे क्या होगा, ठंडे वाले चाशनी में रसगुल्ले की जो है ओवर कुकिंग रुक जाएगी दोस्तों। पकाते पकाते हमारी चाशनी गर्म रहती है, जिससे हमारे जो रेसिपी है वो ओवर कुक हो जाती है। इसीलिए हमने
दूसरी वाली चाशनी को फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दिया था ताकि हम गरम चाशनी से सारे रसगुल्ले को ठंडे वाले चाशनी में दे दे और इसे इसकी ओवर कुकिंग रुक जाए दोस्तों। और वीडियो में आप देख सकते हो, मैं घुमा घुमा के दिखा दे रही हूँ, एकदम हलवाई स्टाइल मैंने आसान तरीके से, सिंपल तरीके से स्टेप बाय स्टेप वीडियो आप लोग के साथ शेयर की है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को बहुत ही पसंद आया होगा। रेसिपी बनाने में आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। जब कभी आपके घर में दूध बच जाए या फिर कुछ भी इंस्टेंटली मीठा खाने का मन हो, एक पीस खाने से मन ना भरे तो आप ढेर सारे रसगुल्ले आसान तरीके से घर पर बनाइए, हलवाई स्टाइल तरीके से, और इसे एक दो पीस नहीं, भरपेट खाइए और अपने मिठास खाने की क्रेविंग को ख़त्म कीजिए। किसी भी तीज फेस्टिवल में इसे आसान तरीके से बनाइए, आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगा और पहली बार में ही परफेक्ट बनेगा दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप मैंने ये आप लोग के साथ ये रेसिपी शेयर की है। इससे सराबोर आपकी ये जो रसगुल्ला है, आप देख सकते हैं कितना रस इससे निकल रहा है, एकदम सॉफ्ट और स्पंजी है आपका ये, एकदम जालीदार आपका ये रसगुल्ला है दोस्तों। और इसे बनाकर फ्रिज में स्टोर कीजिए और मार्केट की महँगी मिठाई लाना घर पर भूल जाइए दोस्तों। और फुल फैमिली फुल दोस्तों के साथ आप इसे इंजॉय कीजिए दोस्तों। किसी भी तीज फेस्टिवल में बनाइए, लेकिन खाते खाते अपने इस प्यारे से दोस्त को ज़रूर याद कीजिए दोस्तों। Bye bye, take care.